आरपीटीएस में एक पुलिस प्रशिक्षु लड़की ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। ये घटना मंगलवार सुबह की है। मृतक लड़की की पहचान 26 वर्षीय प्रतीक्षा भोसले के रूप में हुई है। मृतक मूल रूप से पुणे जिले की निवासी थी और नागपुर में क्षेत्रीय प्रशिक्षण संस्थान में पुलिस प्रशिक्षण ले रही थी। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस तुरंत मौके पर पहुंची। प्रारंभिक जांच में प्रेम प्रसंग में धोखा मिलने पर आत्महत्या की बात सामने आई है। महिला प्रशिक्षु शादीशुदा थी और उसका अपने पति से तलाक हो चुका था। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मृतक महिला का एक युवक से प्रेम प्रसंग चल रहा था, लेकिन उसने किसी और से शादी कर ली। इसकी जानकारी मिलने पर महिला ने सुबह पहले अपने पुरुष मित्र से बात की और बाद में ऊपर टेरेस पर जाकर पानी की टंकी की सीढ़ियों पर अपनी चुनी से फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। सुबह जब उसकी महिला मित्र ट्रेनिंग के लिए उठी तो महिला दिखाई नहीं दी। उसके बेड के पास उसका लिखा हुआ सुसाइड नोट मिला, जिसके बाद उसकी महिला मित्र ने उसे खोजना चालू किया तो उन्हें प्रतीक्षा टेरेस पर सीढ़ियों पर लटकी हुई दिखी, जिसकी जानकारी महिला मित्र ने अपने अधिकारी को दी, जिसके बाद इसकी सूचना तुरंत बजाजनगर पुलिस को दी गई। सूचना मिलने के बाद पुलिस तुरंत मौके पर पहुंची। मृतक ट्रेनी के हाथ पर मंगलसूत्र बंधा हुआ था। पुलिस ने शव का पंचनामा कर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। पुलिस आकस्मिक मौत का मामला दर्ज कर जांच कर रही है।
काल सकाळी एक अ, सहा वाजे सुमारास पोलीस स्टेशनला माहिती मिळाली की आर पी टी एसमध्ये एक प्रशिक्षण अ, चालू असलेली महिला जिचं नाव आहे प्रतीक्षा भोसले वय सव्वीस वर्ष हिने अ, गळफास लावून घेतलेला आहे. तात्काळ आम्ही त्या ठिकाणी पोहोचलो तर तिने ज्या ठिकाणी ती राहत होती त्या हॉस्टेलच्या गच्चीवर जाऊन एका पाण्याच्या टाकीला जाणारी जी शिडी आहे त्याला ओढणीने गळफास लावलेला होता. अ, डॉक्टरांकडे त्याला पाठवले तर डॉक्टरांनी तिला तपासून मयत घोषित केले. त्यावरून आम्ही अकस्मात मृत्यूची नोंद केलेली असून अधिक तपास चालू आहे. सुसाईड नोट अ, तिने एक अ, एक चिठ्ठी होती. त्या चिठ्ठीमध्ये अ, माझ्या आईला हे कळू देऊ नका मी सुसाईड केले आहे याबाबतचं असं फक्त लिहिलेलं होतं. अ, कशामुळे करत आहे वगैरे त्याच्यामध्ये तसा काही तिने उल्लेख केलेला नव्हता. ते अ, मुंबई शहर येथे त्याची अ, भरती मुंबई शहरची भ- भरती असून ती फेब्रुवारी दोन हजार चोवीसपासून या ठिकाणी प्रशिक्षण घेत होती.